दोस्तों, इस वीडियो की स्टार्टिंग से पहले मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा R I P Sidhu Moosewala. He was the legend और मुझे लगा कि उनको रिस्पेक्ट देना चाहिए और मेरे को जस्ट अभी पता लगा था कि वो नहीं रहे हैं इस दुनिया में। तो उनकी रिस्पेक्ट के लिए सबसे पहले मैं मेंशन करना चाहूँगा उनका नाम और उसके बाद ही वाली मैं वीडियो स्टार्ट करना चाहूँगा गाइस। चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो मेरा नाम है असीम और आप लोग देख रहे हो Bodybuilding Insider. तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आप सभी लोगों से वादा किया था कि मैं लेकर आऊँगा Tarun Gill की, उन्होंने कैसा परफॉर्म किया था naresh surya classic के अंदर men's physique category के अंदर। और जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि Tarun Gill कह रहे थे अपने परफॉर्मेंस से पहले कि वो बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करने वाले हैं इस बारी, बहुत ही डिफरेंट परफॉर्म करने वाले हैं और एक बढ़िया फिजिक लेकर आएंगे, वो ऐसा कह रहे थे। बट कुछ ऐसा था कि नहीं था, उसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो गाइस, सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि जब Tarun Gill स्टेज पर आए थे तो जो उन्होंने वादे किए थे और उन्होंने कहा था कि उनकी फिजिक डिफरेंट होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं मेरे को देखने को मिला था। Because ये तो गाइस एक्सपेक्टेड था, because वो एक हफ्ते के बाद कम्पीट कर रहे थे जो कि उनका एनपीसी चेन्नई का जो कॉन्टेस्ट था, और आप सभी लोगों को पता था कि उन्होंने एनपीसी चेन्नई के अंदर कैसा परफॉर्म किया था, वो तो आप सभी लोगों को पता होगा। खैर दोस्तों, बात करते कि उनका naresh surya classic का जो उनका पैकेज था वो किस तरीके का था, उसके बारे में बात करते हैं। अब guys, in terms of size के बारे में कहूँ तो इस बारी वो थोड़ा सा डाउन साइज थे, मैं कहना चाहूँगा गाइस। एनपीसी चेन्नई के अंदर उनकी फिजिक ने वाटर होल्ड करके रखा हुआ था, बट इस बारी मैं कहना चाहूँगा कि वाटर थोड़ा कम होल्ड करके रखा हुआ था फिजिक ने, पर फिर भी वाटर की लेयर थी ऊपर उनकी फिजिक के ऊपर और एब्स बिल्कुल भी विजिबल नहीं थे। और ये वाली चीज़ आप लोग सबसे ज़्यादा नोटिस कर सकते हो, फ्रंट जो उनका men's physique का फ्रंट पोस्ट था उसके अंदर आप लोग नोटिस कर सकते हो कि Tarun Gill फ्लेक्स कर रहे हैं बट उनकी एब मसल जो है वो शो नहीं हो रही है। And you can also see the clear difference in lack of conditioning. आप लोग उनके साथ वाले एथलीट के साथ उनको कंपेयर कर सकते हो। अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं ऑब्लिक मसल की, जो कि उनकी आप लोग साइड वाली मसल देख सकते हो जब वो फ्लेक्स कर रहे हैं अपने पोस्ट के अंदर तो बहुत ही मुश्किल से दिख रही है। इससे पता लगता है कि कंडीशनिंग भी इतनी ठीक नहीं थी और इतनी बढ़िया कंडीशनिंग के अंदर नहीं आते Tarun Gill. Now coming back to the back, no pun intended, हम लोग उनकी बैक के बारे में बात करते हैं जो कि men's physique के अंदर भी इंपॉर्टेंट होती है। वंस uh, अगेन कोई डेप्थ नहीं थी और कोई डेंसिटी नहीं थी उनकी बैक के अंदर और वाइडनेस लैक कर रही थी। ये तो एक्सपेक्टेड था गाइस, जो उनकी बैक है Tarun Gill की वो उनका वीक बॉडी पार्ट है। बट बात यह है कि क्या उन्होंने इम्प्रूव किया था एनपीसी चेन्नई से? तो मेरा आंसर है कि उन्होंने इम्प्रूव किया था, but it was just a minor improvement. Five percent मैं कह सकता हूँ कि उन्होंने फिजिक ने इम्प्रूव किया था। बेटर uh, कंडीशन थी, मैं ये कह सकता हूँ उनकी एनपीसी चेन्नई से फाइव परसेंट बेटर थी। और अगर मैं Tarun Gill के बारे में बात करूँ तो अगर वो बेटर कंडीशनिंग लेकर आ जाएँ और एक बॉडी उनकी पीक कर गई शो के दौरान, तो मैं कह सकता हूँ कि वो डेफिनेटली एक बेटर प्लेसिंग लेकर आ सकते हैं अपनी कैटेगरी के अंदर। फिलहाल के लिए उनका बेस्ट वर्जन मेरे हिसाब से था जो एमेचर ओलंपिया का था, जो मुंबई में हुआ था, जो कि Noor Khan ने उनको प्रिपेयर किया था, वो उनका मेरे हिसाब से उनका बेस्ट वर्जन था। बाकी बात करें तो वो आउट ऑफ टॉप टेन हो गए थे, वो अपनी कैटेगरी से बाहर हो गए थे, ये तो एक्सपेक्टेड था गाइस। बाकी आप लोग गाइस मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आपको उनका फेवरेट वर्जन कौन सा लगता है Tarun Gill का, और उनको क्या दोबारा से Noor Khan के पास वापस जाना चाहिए, because मेरे हिसाब से Noor Khan was a better coach for Tarun Gill. तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को बहुत बड़ा लाइक they दीजिए। और गाइस अब बॉडी बिल्डिंग से अपडेट जितनी भी आएंगी आपको इसी चैनल पे मिलती रहेगी। तो मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.